हेलो बच्चों, welcome back welcome back to my channel GK study corner Hindi. जैसे कि आप जानते हैं, हम कर रहे थे क्ला, क्लास सिक्स साइंस का chapter number nine, the living organisms characteristics and habitats. तो अभी तक हम इसमें कर चुके हैं आ, अपने आ, की और जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो आसपास के माहौल के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट करते हैं। फिर हमने इसमें पढ़ा कि हैबिटेट और एडेप्टेशन क्या है या फिर टेरेस्ट्रियल हैबिटेट क्या है। आ, इसके बाद हमने बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो ये चैप्टर का सेकंड वीडियो है, आप फर्स्ट वीडियो चैनल की प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज हम आगे पढ़ना शुरू करते हैं। आ, हम कर रहे थे एक्टिविटी नंबर टू। तो यहाँ पे आपकी एक्टिविटी है recall activity five in chapter one. मतलब आपने चैप्टर वन में जो एक्टिविटी फाइव की थी उसे याद करने की कोशिश कीजिए। We made sprouts from the moong and chana seeds. वहाँ पे हमने मूंग दाल और जो चने थे उनके स्प्राउट्स मतलब उन्हें अंकुरित किया था। When the seed turned into a sprout it is said to have germinated. मतलब जब भी कोई बीज एक अंकुरित हो जाता है तो हम उसे बोलते हैं कि वो जर्मिनेट हो गया। This is the beginning of the life in a new plant. मतलब ये एक नए पौधे के जीवन की शुरुआत होती है। Collect some dry moong seeds. अब आप कुछ मूंग दाल के सूखे दाने लीजिए। Keep twenty thirty seeds aside. उसमें से बीस तीस दाने एक तरफ रखिए। एंड सोक द रेस्ट, और बाकियों को भिगो दीजिए। And soak the rest in water for a day. और बाकी के बीजों को पूरे दिन के लिए पानी में भिगो दीजिए। Now divide the soaked seeds into four parts. अब आपके जो भीगे हुए दाने हैं उनको आप चार भागों में बांटें। Keep one part completely submerged in water for three four days. अब इसमें से जो एक हिस्सा है उसे आप पानी में तीन चार दिन के लिए पूरा भीगा रहने दें। Do not disturb the dry seeds and those submerged in water. मतलब जो आपके सूखे बीज हैं आप उन्हें भी बिल्कुल ना हिलाएं और जो पानी में भीगे हैं उन्हें भी ना हिलाएं। Keep one part of the soaked seed in a sunny room. अब भीगे हुए बीजों में से जो जिसके हमने चार हिस्से किए थे उसमें से एक हिस्सा आपने पानी में भिगो के रख दिया और एक और हिस्से को आप आ, सूरज की रोशनी, अच्छी रोशनी वाले कमरे में रखें। And the another in the completely dark region like a cupboard that does not allow any light to come in. अब तीसरा जो उसका हिस्सा है उसको आप किसी अलमारी या ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे बिल्कुल भी रोशनी ना आती हो।
Keep the last part in a very cold surroundings. अब जो उसका चौथा भाग बचा भीगे हुए बीजों का, उसको आप बहुत ठंडी जगह पे रखें। Say in the refrigerator और with the ice cream around them. हम ये कह सकते हैं कि आप उसे रेफ्रिजरेटर में रखें या फिर आइसक्रीम के पास रखें। Rinse them and replace the water every day. अब अब ये जो बीज हैं इनको आप रिंस करें, धो दें। अब इसको जो भीगे हुए बीज थे उनके, उनमें जो है आप हर रोज़ पानी बदलते रहें। What do you notice after a few days? आप कुछ दिनों के बाद क्या नोटिस करेंगे? Do all the seeds in all the five conditions germinate uniformly? क्या वो पाँच के पाँच जो आपने जगहों पे बीज रखे हैं, क्या वो एक ही तरह से अंकुरित हो रहे हैं? Do you find slower और no germination in any of these? मतलब क्या आपको कोई ऐसी हिस्सा भी मिला जिसमें बिल्कुल भी बीज अंकुरित ना हो? Do you realise that abiotic factors like air, water, light and heat are also important for the growth of the plants? मतलब यहाँ से आपको क्या इस बात का एहसास होता है कि अबायोटिक कंपोनेंट्स जैसे कि हवा, पानी, रोशनी या गर्मी, ये सब चीज़ें भी पौधों की बढ़ोतरी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। In fact the abiotic factors are important for all the living organisms. मतलब सच्चाई तो ये है कि जो अबायोटिक फैक्टर्स होते हैं वो सब हमारी जितनी भी जीवित प्राणी हैं उन सब के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। So we find that organisms exist in very cold as well as in very hot climates. मतलब हम ये जानते हैं कि जो जीव जंतु होते हैं वो बहुत ज़्यादा ठंडी जगहों पर भी रहते हैं और बहुत ज़्यादा गर्म जगहों पे भी। How do they manage to survive? अब सोचने की बात यह है कि वो वहाँ पे ज़िंदा कैसे रह पाते हैं। Adaptation is the method by which organisms get well adjusted to the climate. मतलब अडेप्टेशन ही एक ऐसा तरीका है जिसकी वजह से जो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो प्राणी हैं, वो अपने आसपास के वातावरण में पूरी तरह से एडजस्ट हो जाते हैं। Adaptation does not take place in a short time because the abiotic factors of the region also change very slowly. मतलब अडेप्टेशन का मतलब है जहाँ पे जब प्राणी हैं वो अपने आप को क्लाइमेट के हिसाब से एडजस्ट करते हैं, तो यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि जो अडेप्टेशन है वो बहुत कम समय में नहीं होती, क्योंकि जो उस जगह के आसपास के अबायोटिक फैक्टर्स हैं वो भी धीरे-धीरे ही बदलते हैं। Those organisms which cannot adapt to the these changes die. मतलब वो प्राणी जो आसपास के वातावरण के हिसाब से एडजस्ट नहीं होते वो मर जाते हैं। Only the adapted ones survive. मतलब जो अपने आप को आसपास के वातावरण के हिसाब से एडजस्ट करते हैं सिर्फ वही जीवित रहते हैं।
Organisms adapt to different abiotic factors in different ways. मतलब जो जीव जंतु है, जो प्राणी है, वो आसपास के अलग अलग अबायोटिक फैक्टर्स के हिसाब से अपने आप को अलग अलग तरीके से एडजस्ट करते हैं। This results in wide variety of organisms in different habitats. मतलब इसकी वजह से अलग अलग हैबिटेट्स में बहुत ज़्यादा तरह के जीव जंतु पाए जाते हैं। Now let us look at some habitats, understand the abiotic factors and the adaptation of animals in these habitats. मतलब चलिए अब हम पढ़ते हैं कुछ हैबिटेट्स के बारे में, वहाँ पे जो अबायोटिक फैक्टर्स हैं उनके बारे में समझते हैं। इसके अलावा जो एनिमल्स हैं, जो जीव जंतु हैं, वो इन हैबिटेट्स में किस तरह से एडजस्ट होते हैं उसके बारे में जानते हैं। A journey through the different habitats. अब सबसे पहले हमारे पास आता है सम टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स। अब टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स कौन से हुए, आ, ध्यान से देखते हैं हम। देखिए टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स होते हैं लाइक डेजर्ट। अब डेजर्ट में क्या है, we discussed the abiotic factors of the desert and the adaptation in camels. मतलब हमने जो डेजर्ट है उसके अबायोटिक फैक्टर्स के बारे में अभी तक पढ़ा है and the adaptations in camels, और ये भी देखा है कि जो कैमल्स हैं, जो आ, हमारे ऊँट होते हैं, वो अपने आप को वहाँ पे किस तरह से एडजस्ट करते हैं। What about the other animals and the plants that are found in deserts. अगर हम ऊँट के अलावा बाकी जानवरों के बारे में या बाकी पौधों के बारे में सोचें कि वो किस तरह से अडेप्ट वहाँ पे एडजस्ट होते हैं, do they have the same kind of adaptations, क्या वो भी अपने आप को उसी तरीके से एडजस्ट करते हैं। There are desert animals like rats and snakes which do not have long legs. मतलब अगर हम देखें ऊँट की तो टांगें लंबी होती हैं तो वो अपने आप को रेत की गर्मी से दूर रखता है, परंतु और भी रेत रेत के जानवर होते हैं जैसे कि चूहे हुए, सांप हुए, which do not have long legs, जिनकी लंबी टांगें नहीं होती, दैट अ कैमल हैज़, जैसे कि कैमल की मतलब ऊँट की होती हैं। To stay away from the intense heat during the day they stay in the burrows deep in the sand. मतलब दिन की गर्मी से अपने आप को बचाए रखने के लिए वो लोग रेत में गहरी खुदी हुई जो मांद होती है, जो गहरी खुदी हुए गड्ढे होते हैं, वो उनमें रहते हैं। These animals come out only during the night when it is cooler. तो ये जो जानवर होते हैं ये केवल तभी बाहर आते हैं जब रात होती है और जब ठंडा मौसम होता है। Figure 9.5 shows some typical plants that grow in desert. अब यहाँ पे आपको कुछ ऐसे प्लांट्स भी बताए गए हैं जो कि डेजर्ट में उगते हैं। अब हमारे पास है एक्टिविटी थ्री।
Bring a potted cactus and a leafy plant to the classroom. मतलब आप अपनी क्लास में लेकर आइए पॉटेड कैक्टस, एक गमले में उगाया हुआ कैक्टस और एक पत्तों वाला पौधा। The poly tie polythene bags to some parts of these two plants. अब ये दोनों पौधों के कुछ भागों में आप पॉलीथीन बाँध दीजिए। As we as we have done as was done in activity in chapter seven we where we studied the transpiration in the plants. मतलब जैसा कि आपने चैप्टर सेवन की एक्टिविटी फोर में पढ़ा था, जहाँ पे हमने ट्रांसपीरेशन के बारे में पढ़ा था। अब इसके बाद हमारे पास है leave the potted plants in the sun. अब ये जो आपके पौधे हैं इनको आप सूरज की रोशनी में छोड़ दीजिए and observe in few hours. अब उन्हें कुछ घंटों के लिए देखिए। What do you see, आप क्या देखोगे? Do you notice any difference in the amount of water collected in the two polythene bags? क्या आपको जो पॉलीथीन के वो लिफाफे होंगे उनमें जो पानी इकट्ठा हुआ है उसमें उसकी मात्रा में फ़र्क दिखता है? Desert plants lose very little water through transpiration. मतलब जो रेत के पौधे होते हैं वो बहुत कम पानी छोड़ते हैं। The leaves in the desert plants are either absent. यहाँ यहाँ तक कि सच्चाई तो ये है कि जो रेत के पौधे होते हैं उनमें पत्ते होते ही नहीं हैं, आर वेरी स्मॉल या फिर बहुत छोटे होते हैं, और they are in the form of spines या फिर वो उनके रीढ़ की हड्डियों के जैसे होते हैं। These help in reducing the loss of water from the leaves through the transpiration. इसकी वजह से जो डेजर्ट के पौधे होते हैं उनमें पानी जो है ट्रांसपीरेशन के द्वारा बहुत कम बाहर निकलता है। The leaf like structure you see in the cactus is in fact its stem. मतलब अगर आप 9.5 में ये जो पत्ता देखते हो, ये जो आप इसमें पत्ते जैसा स्ट्रक्चर देख रहे हो, बेसिकली वो उसका स्टेम है, मतलब उसका तना है। The photosynthesis in this plant is usually carried out by the stems. मतलब इन पौधों में जो फोटोसिंथेसिस होता है वो मोस्टली स्टेम्स के द्वारा ही होता है। The the stem is also the stem is also the stem is also covered by a thick waxy layer. मतलब ये जो इनका तना होता है ये भी एक लेयर uh, से कवर्ड होता है, which helps to retain water in the tissues of cacti. मतलब जो कैक्टस के टिश्यूज़ होते हैं, पौधे के टिश्यूज़ होते हैं, वो ये जो वैक्स की लेयर इसके ऊपर होती है या मोम की लेयर जो इसके ऊपर होती है वो उसके बीच में से पानी को बाहर निकलने नहीं देती। The most desert plants have roots that grow deep in the soil for absorbing what for absorbing water. मतलब जितने भी हमारे रेत के पौधे होते हैं इनकी जो जड़ें होती हैं बहुत गहरी होती हैं मिट्टी में, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी सोख पाएँ। अब इसके बाद हमारे पास है माउंटेन रीजन्स, मतलब पहाड़ी क्षेत्र। These habitats are normally very cold and windy, मतलब ये जो जगह होती है यहाँ पे बहुत ठंड होती है और बहुत हवा भी चलती है। In some area snowfall may take place in winters. इसमें से कुछ ऐसी जगहें भी होती हैं जहाँ सर्दियों में बर्फ़ भी गिरती है। There is a large variety of plants and animals living in the mountain regions. अगर हम पहाड़ों की बात करें तो यहाँ पे भी बहुत सारे प्राणी, बहुत सारे जीव जंतु और बहुत सारे पौधे पाए जाते हैं। Have you seen the kind of trees shown in figure 9.6? क्या आपने 9.6 में दिखाए गए पौधों जैसे पौधों की तरह के पौधे कभी देखे हैं? If you live in a mountain region और have visited one, you may have seen a large number of such trees. मतलब अगर आप कभी पहाड़ी क्षेत्र में गए हो या फिर आपने कभी पहाड़ी क्षेत्र देखा हो तो आपने वहाँ पे इस तरह के बहुत से पौधे देखे होंगे। But have you ever noticed such trees naturally grow in other regions? क्या आपने कभी देखा है कि इस तरह के पौधे किसी और इलाके में भी पाए गए हों? नहीं, ऐसा नहीं होता। How are these trees adapted to the conditions prevailing in their habitat? मतलब ये जो पेड़ पौधे हैं ये अपने आसपास की जो मौसम है, अपने आसपास का जो माहौल है, उसमें किस तरह से एडजस्ट होते हैं। These trees are normally cone shaped and have sloping branches. मतलब ये जो पेड़ होते हैं ये अक्सर कोन की आकार के होते हैं एंड हैव स्लोपिंग ब्रांचेस, मतलब इनकी जो टहनियाँ होती हैं वो नीचे को झुकी होती हैं। The leaves of some of these trees are needle like, मतलब ये जो पौधे होते हैं इनके कुछ पत्ते जो हैं वो सुई की तरह तीखे होते हैं। This helps the rain water and snow to slide off easily, और ये ऐसे इसलिए होते हैं क्योंकि इसकी वजह से जो रेन वाटर है, मतलब जो बारिश का पानी है या फिर जो बर्फ़ होती है वो आसानी से नीचे फिसल जाती है। This could be there could be trees with shapes very different from these, मतलब वहाँ पे कुछ ऐसे पौधे भी हो सकते हैं जिनका आकार इससे बिल्कुल भी अलग हो। That are that are also present in mountains, मतलब कुछ और भी पौधे होते हैं जो अलग आकार के होते हैं जो कि पहाड़ों में पाए जाते हैं। They may have different kind of adaptation to survive in the mountains, मतलब वो लोग अपने आप को अलग तरीके से पहाड़ों में जीवित रहने के लिए एडजस्ट करते हैं।
Animals living in the mountain regions are also adapted to the conditions there मतलब जो पहाड़ों में रहने वाले जीव जंतु होते हैं, वो भी वहाँ के स्थितियों के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर चुके होते हैं। They have thick skin उनकी जो चमड़ी है वो मोटी होती है और फर या फिर उस पर फर होती है to protect them from the cold जो कि उन्हें सर्दी से बचाए रखती है। For example yaks have long hair to keep them warm जैसे कि हम एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो जो याक होते हैं उनके लंबे बाल होते हैं जो कि उन्हें गर्म रखते हैं। Snow leopard has thick fur on its body इसके अलावा जो स्नो लेपर्ड होता है उसकी बॉडी पे भी बहुत मोटी फर होती है। इंक्लूडिंग फीट्स एंड टोज मतलब उसके पैरों पे और उसके पंजों पे भी बहुत मोटी फर होती है। This protect its feet from cold when it walks on the snow और यही जो है उसके uh, uh, ये जो फर है ये उसके uh, पैरों को ठंड से बचाती है जब वो uh, बर्फ़ पे चलता है। The mountain goat has strong hooves for running up the for running up the rocky slopes of the mountain मतलब जो माउंटेन गोट होती है उसकी बहुत बड़ी फर होती है जो कि उसे uh, जो माउंटेन गोट होती है उस sorry the mountain goat है strong hooves for running up मतलब जो माउंटेन गोट होती है वो उस उसके जो पैर होते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं ताकि वो पहाड़ियों पे चढ़ पाए। As we go up in the mountain region जैसे ही हम लोग माउंटेनियस रीजन मतलब पहाड़ों में और ऊपर जाते हैं द सराउंडिंग्स चेंज मतलब जो हमारे आसपास का वातावरण है वो बदलता जाता है। We see different kind of adaptations at different heights मतलब हम अलग अलग जगह पे या अलग अलग ऊंचाइयों पे अलग अलग तरह का वातावरण देखते हैं। अब हमारे पास है grasslands. The lion lives in the forest or a grassland and is a strong animal that can hunt and kill animals like deer. मतलब जो शेर होता है वो अक्सर जंगलों में या फिर बहुत बड़े बड़े घास के मैदानों में पाए जाते हैं and is a strong animal. ये बहुत शक्तिशाली होता है जो कि किसी भी तरह के जानवर का शिकार करके उसे मार सकता है, जैसे कि हिरन हुआ। It is light brown in colour ये अक्सर हल्के भूरे रंग का होता है। Look at the picture of the lion and that of a deer. अब आप पहली पिक्चर जो नीचे देखेंगे ए पार्ट, उसमें शेर की पिक्चर है और जो नीचे बी पार्ट है वो हिरन की पिक्चर है। How are the eyes placed in the face of these two animals? अगर हम इन दोनों जानवरों की आंखों को देखें तो वो किस तरह से है। Are they in the front और the side of the face? मतलब अगर हम शेर की देखें तो उसकी आंखें आगे की तरफ हैं, लेकिन वहीं अगर हम डियर की देखें तो उसकी आंखें साइड की तरफ हैं। Lions have long claws.
In their front legs that can withdrawn inside the toes. मतलब जो शेर होते हैं उसकी आगे की टांगों में लम, बहुत ही लंबे पंजे होते हैं that can be withdrawn inside the toes, जो कि उसके अंगूठों में छुपे होते हैं। Do the features of lion help it any way? क्या जो शेर है इसके जो गुण हैं वो इसे किसी भी तरह से सहायता करते हैं टू सर्वाइव? क्या वो उसके जो शारीरिक गुण हैं वो उसे जीवित रहने के लिए किसी तरह के सहायता करते हैं? Its light brown colour helps it to hide in the dry grassland. इसका जो हल्का भूरा रंग होता है इसे सूखी घास में भी छुपने में सहायता करता है। When it hunts for it prey, कब? जब ये अपने जा अपने शिकार को पकड़ने जाता है। The eyes in the front of the face allow it to have a correct idea about the location of its prey. उसकी आँखों आँखें जो उसके फेस में आगे हैं वो उसे सही अंदाज़ा देती हैं कि उसका शिकार कहाँ पर है। A deer is the another animal that lives in the forest and grassland. अगर हम देखें तो इसी तरह से जो हिरन है वो एक दूसरा जानवर है जो कि जंगल या फिर आ, हरे मैदानों में रहता है। It has strong teeth for chewing the hard plant stems of the forest. इसके जो दांत होते हैं वो बहुत मजबूत होते हैं जो कि जो कि जो पौधे हैं उनकी उनकी सख्त टहनियों को भी चबा पाते हैं। A deer needs to know about the presence of predators. मतलब जो हिरन होता है उसे ये बात ये ज़रूरी होता है उसके लिए कि वो अपने आसपास प्रीडेटर्स मतलब वो जानवर जो उसका शिकार करने वाले हैं वो उनके बारे में जान पाए। Animals like lion that make it his prey, मतलब शेर जैसे जानवर जो उसे अपना शिकार बना सकते हैं। तो हिरन के लिए ये ज़रूरी होता है कि वो उनके बारे में जान पाए। In order to run away from them and not become their prey. उसकी आँखें साइड पे इसलिए होती हैं ताकि वो उन जानवरों को देख सके और उनका शिकार ना बने। It has long ears to hear the movement of the predators. उसके कान लंबे होते हैं ताकि वो शिकारी को या उसकी हलचल को सुन पाए। The eyes on the side of its head allow it to look in all directions. उसके सिर की साइड पे जो दोनों आँखें हैं वो उसे वो उसे इस बात में सक्षम बताती हैं कि वो हर तरफ से अपने पास आने वाले खतरे को देख पाए। The speed of the deer helps it to run away from the predators. जो हिरन होता है उसकी स्पीड उसे मतलब उसके भागने की उसके दौड़ने की जो स्पीड है वो उसे सहायता करती है कि वो शिकारी से बच पाए। So there are many other features of lion and deer and other animals and plants that help them to survive in their habitats. तो इसी तरह से अगर हम शेर देखें, हिरन देखें या बाकी सब जानवर देखें या पेड़ पौधे देखें, उनके ऐसे बहुत से गुण होते हैं जो उन्हें एक पर्टिकुलर जगह में रहने में सक्षम बनाते हैं। तो I hope बच्चों यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आया। कहीं कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.